सिच्छा मंत्री ने कुछ नहीं किया हम लोग के साथ रूली वैभार किया है जब इनसे मिलने गए तो बोले मैं अभी खुद और अस्थाई हूँ जब हमारी मंत्री मंदल का विस्तार होगा तब आप आएंगे अब आप बताईए सर कल फर मराने के अंतिम्तिति है हम लोग का नोकरी खाने वाला यहीं सिच्छा मंत्री हम लोग का नोकरी खाया 6-8 क्वालिफाइड हूँ टीरी 1 में नहीं मिला मौका टीरी 2 में मौका मिला लेकिन उसमें तो बाहरी लोग आ गये और उसमें हमको मैं दो नमबर से छट गया 10 साल का उमर का छूट था वो भी खतम हो गया तो हम कहां जाएं अब यह लोग क्या करेगा लोग कि पांच केजी हम आपको आनाज देंगे महीने में आप लेकिन जॉब नहीं देंगा हम उसके योग हैं क्या हम साइंस के टीचर नहीं बन सकते हैं क्या हम नहीं पढ़ा सकते उसकुल में यह लोग यूग है सरकार बदल के अपना बना लेगा लोग लेकिन हम लोग आयूग गोसित हो जा रहा है चाहे मंत्री हो चाहे बिरोक्रेट हो सब मिली भकत हो रहा है और हम लोग का जीवन बरबाद करने में तुले हुए हैं हम लोग करे तो करे क्या बियाड है सब्सक्राइब भी नहीं दिया गया समझे बारोह के बाद तो एस्टेट हुए एक के बार तेईस में आ गया वो भरेज में हम लो आ गये दो महीना एक महीना से चट गए BPSC 3.3 का बहाली आई है उसको लेकर के मोका मांग रहा है तमाम जो सिक्षक अभियर्ती हैं वो लगातार कह रहा है कि हमें मोका मिलना चाहिए अगर मोका नहीं मिला तो हमारे जीवन जो है वो बरबाद हो जाए देखिए तमाम सिक्षक अभियर्ती पहुँच गए सिक्षा मं करेंगे सभी सिक्षक में निक्त हो जाएंगे उसके बाद बीच में बीपेसी को लाया गया जब बीपेसी के एकजाम को लाया गया तो बोला गया था कि आप लोगों को तीन बार एकजाम में बैटने का मौका मिलेगा लेकिन हम लोग मैं अपनी बाद बताता हूँ जैसे कि कॉमर्स के अभियर्ती में हूँ तो हम पहली बार TRE1 में जैसे एकजाम में बैठे उसके बाद हम ओवरेज में चले गए और TRE2 ए दूसरे में हम लोगों को छुट नहीं दिया गया था उसके बाद हम जब TRE2 में नहीं बैठ पाए तो TRE थड़ में भी हम लोग का अयोग कर दिया गया है जिस दिन से TRE थड़का विग्यापन आया है हम लोग प्रतेक नेता मंत्री अधिकारी विप्यसी जितने भी कालिया हम लोग दर दर भटक रहे हैं यह जब जिस दिन विग्यापन आया दस तारीक से फ़र्म भरानी थी दस तारीक को जब हम लोग नहता मंत्री से मिलने गए अभी यहां फ्लोर टेस्ट के लिए होगा हम फ्लोर टेस्ट में जीते हैंगे तब नाम कुछ कर पाएंगे उसके ब हम न्याय की भीक मांगने आये हैं तो आज मुकर जा रहे हैं अभी मैं आप देख रहे हैं कि मैं सिक्षा मंत्री के आवास के बाहर हूं जब इनसे मिलने गए तो बोले मैं अभी खुद और अस्थाई हूं जब हमारी मंत्री मंडल का विस्तार होगा तब आप आएंगे तो आप लोगों ने पूछा नहीं उनसे क्या कि जब तक आपकी अस्थाई होगी बहाली भी उस समय निकालते हैं तो मैं कह रहा हूं कि जो भी करना है अगर आप आज कुछ कर देते तो हमारा कल भी लब हो जाता लेकिन इन्होंने कहा भी हम कुछ नहीं कर पाएंगे यह उ और उसके बाद भी समरार चौदरी के आवास पर भी गये थे जो हम लोग आवेदन दे रहे हैं उसकी रिसेविंग भी हमको नहीं मिल रही है अगर कल आप कहेंगे कि आप नहीं कह रहे हैं मैं समरार चौदरी जी के आवास पर गया मॉर्निंग में पांच बज़े से खाड़ा रहा सार्या सब्सक्राइब कहते हैं आप नहीं कहा रहे हैं कहते थे कि हम विद्यार्थियों के साथ हैं लेकिन आप नहीं है अभी कहां सुन कहा रहा है सुनते तो आज अब लोग 25 तारीक हो जाता अब लोग फारां बरते हैं मैं 628 क्वालिफाइड हूं टीयारी 1 में नहीं मिला मौका टीयारी 2 में मौका मिला लेकिन उसमें तो बाहरी लोग आ गये और उसमें हम को मैं दो नमबर से छट गया दस साल का उमर का छूट था वो भी खतम हो गया तो हम कहां जाएं अब किसके पाज़ बार बहाली आती हर बार नियम बदल दिया नियम बदल दिया बीपीएसी का रूल है और शिक्षा विभाग का कि जब बहाली निकले नियम बदल दिया ठीक है यही सिक्षा मंत्री थे कि जो हम लोग को अस्वासन देते थे जो भी पास कंडिडेट है आप लोग इतना न मिठाई खा लिजेगा दिवाली के पहले न कि आप लोग को मिठाई दूसरा खाने के जरूरत ही नहीं है क्योंकि हम लोग दे देंगे जोब उसके बाद स यह लोग सरकार से जाता है लोग फीर आता है लोग बीपीएसी आता ही है यहां पर एकजाम लेने के लिए बीपीएसी के द्वारा ठीक है स्वागत योग्य है कंडक्ट करा जाता है हम लोग एक दो नमबर से रह गया है साइंस है और जेनरल से हम विलंग करते हैं 37 साल उमर लगबग बैकेंसी है इतना बच्चे अंदोलन किये उसके बाद भी लोग कान पर जू नहीं रहेंगा वही हाल है यह लोग क्या करेगा लोग कि पांच केजी हम आपको आनाज देंगे महीने में आप लेकिन जॉब नहीं देंगा हम उसके योग हैं क्या हम साइंस के टीचर न मंतरी थे हम लोग का नोकरी खाने वाला यहीं शिक्चा मंतरी हम लोग का नोकरी खाया और यह क्या मंतरी तो कि आप जूट नहीं बोलना है पुछिया का इस ट्री भूगोल जो भी मने सोशल साइंस का भी सरता उसमें दिया गेया था अभी दो माह के बाद दो यह माह के बाद दूसरा वाहली फेर ले लिया यह टी यार तीरी अटी यार टू में हम लोगों का जो है एक नमर से चुट गया तो सप्लम सप्लमेंट्री रिजेल्ट भी नहीं दिया गया समझे बारों के बाद तो एस्टेट हुए एक के बार 23 में अब भरेज में हम लोग आ गए दो महीना एक महीना से चट गए सचीव की गलती लग रहे हैं सारा सब्सक्राइब हो रहा है हम लोगों का जीवन बरबाद सारा बिवस्था जो यहां सिख्षा विवाद का जो भी है चाहे मंत्री हो चाहे बीरोक्रेट हो सब मिली भगत हो र अलत कर दो मिल मिल रहा हैं तो हम लोग आरेकि ब्यार करके क्या करें घ्राइब लोग रदीली के टोकरी में जाने वाला, है यह sir कल दो रहा है इस वज़े से मतलब मंतरी जी नहीं मिलेंगे टाइम देते हैं 9 बजे, 9 बजे आते हैं उसे मैं भी नहीं मिलते हैं 2012 के बाद, 2013 में STET हुआ आठ सब्जेक्ट का, आठ सब्जेक्ट का उसमें एकोनोमिक्स भी है जिसमें हम लोग पास किया STET उसके बाद एक नमर से हमको छुट गया BPSC, TRE2 एक नमर से छुट गया TRE1 में 10 साल का छुट दिया गया TRE2 में भी 10 साल का छुट दिया गया और TRE3 बताइए, अगस्त में होने वाला था, दो महिना में हो रहा है और 10 तारिक से फ़र्म भी बरा रहा है और आज लास्ट डेट भी है और हम लोग को एज रिलेक्सेशन के बज़े से हम लोग फ़र्म नहीं भरे हैं हम लोग पूरे परे सावन है सर भोट लेने के टाइम में हाथ जोर के भोट लेते हैं उसके बाद अभी हम लोग को कोई बड़िता नहीं दिया जाता है हम नहीं बात करने के लिए तैयार होते हैं बोलते हैं कैबिनेट विस्ताद नहीं हो आगे आप लुग करेंगे सर और साटिपिकेट चलाएंगे दूसरा काम भी कर सकते है हम पूरा समय बाद पस किये तो फिर मुखा मिलना चाहिए यह एक्टम बाहर हो oh God सप्लिमेंटी सीट ही है सप्लिमेंटी रिजल्ट भी नहीं दिया गया और सप्लिमेंटी सीट है, बैक सीट को जोरक दिया गया, तो हम लोग को छुट मिला चाहिए न, एज रिलेक्स एसा नहीं मिल रहा है, जिसके कारण हम लोग फॉर्म ने बढ़े हैं, और आज हम लोग का जो ये ओभरेज में हम लोग चले गया है, तो इसका सारा देन सरकार के उपर ही जा रही है, इस कारण यह है कि ये लोग 12 साल में बहाली निकाल रहे हैं, आज एक साल में ये चार बहाली निकाल रहे हैं, लेकिन 12 साल में मातरिये एक बहाली निकाले थे, आज ये वेकंसी निकाले हैं, ये सब पिछला ही वेकंसी को ये कर रहे हैं, तो जब हमें ही आप नहीं निकालिएगा तो हम लोग ओभरेज में क्यों नहीं जाएंगे आज जब हम ओभरेज में चले गए हैं आप टी यारी टू में दिये स्टीटी दोहजार तैइस में मैं पास हूं और वह भी आप चार साल पर ले रहे हैं जी सिक्षा मंत्री से मिले लेकिन उनसे ना तो कोई आस्वासन मिल रहा है ना तो हमें कोई उम्मीद है वो सिर्फ हमें टरका रहे हैं टाइम पास कर रहे हैं अब हम किस पाठक से केके साले हैं बस टाइम पास करते हैं और कुछ नहीं करते हैं जी मुख्यमंत्री जी से उमीद है और हो सकता है मीडिया के माध्यम से हम आपके चैनल के माध्यम से उनके कानों तक हमारी आबाज पहुंच रही होगी तो हम आपके समक्ष हाथ जोर कर उनसे तमाम अपने बंधू में आपने बाहली नहीं लिया अगर आपने बाहली रेगुलर रूप में लिया होता यह बीपीसी ट्यारी टू पॉइंट ओ हुआ है उसमें मैं इंग्लिस सब्जेक्ट के लिए 910 के लिए मैंने एक्जाम दिया था उसमें मुझे 63 मार्स आया है 67 मार्स पर इसमें इडवलू एस का सेलेक्शन हुआ है तो क्या अगर हमें एक या दो एटेम्ट और मिलता तो क्या हम उसमें पास ने कर पाएंगे दो चार नंबर हमारा कुछ हरबरी के कारण या किसी कारण हमारा कम नंबर आया है तो हमें एक दो एटेम्ट और मिलेगा तो क्या हम इसे पास ने कर पाएंगे आज बहुत ही बिडंबना के साथ मैं आपके चैनल के माध्यम से या कहना चाह रहा हूँ कि नियोजी सिक्षक भी कुछ अपनी मांग को उठा रहे हैं उनका कहना है कि हम ना तो परिख्षा देंगे और आप हमें नोकरी पर रखिये हमें राजिकर्मी का दरजा भी दीजिए और आपको या जानकर बहुत हैरानी होगी कि सरकार उनकी बातों को बहुत गौर भी कर रही है तो क्या हमारा लाइफ मातर 37 बिश आगे है तो क्या हमारा लाइफ मत्र 37 बरस है स्षिचा मंत्री ने कुछ नहीं किया हम लोंके साथ रूली बैबार कि दिसके पहले कुछ नहीं सिरु आसवासे तरी ठीक है आप लोग कदेखा जेगा अब क्देखा जेट अब क्या देका जाएगा अब क्या जांगे वह कि यहां से जो यहां से जो इसे मिले क्या बोले कि आप लोग जाईए हम कुछ ने कर सकते तो उनका भी भाग है तो हम किसके पास जाए हम लोग 13-14 सेशन के स्टूडेंट है दस साल के बाद इन्होंने बहाली निकालिया मात एक मौका हमको त्यार टू में बठने का मौका मिला क्योंकि हम लोग का एज तो पैठा नहीं रहता है जिसके कारण हम आज लो हम लोग माने ओभर एज में हमारे जैसा लाखों भाई बहां छट गए हैंगा अब उनकी जिन्द कभी अर्थी हैं वह काफी रोज में काफी गुस्सा है इनमें और कह रहे हैं कि यह सटिफिकेट जो है जब साट वर्ष के लिए कह दिया गया है कोड के द्वारा तो क्या यह साइंटिस वर्ष के लिए ही है यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जर पर उर करें